प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आपडेट लोगों के मोबाइल फोन में अचानत यू आई डी आई याने की यूनिक आइटेंटिफिकेशन अथारिटी ओफ इंडिया के नाम से एक टोल फ्री हेल्प लाइन नंबर सेफ हो गया जो है 1-800-300-1947 जिसके बाद से सोचल मीडिया पर फंगामा होने लगा और लोग यू आई डी आई की आलोचना करने लगे इस मामले में ट्विटर पर यू आई डी आई की करी आलोचना हुई परन्तु आज मोबाइल फोन में यू आई डी आई के नाम से सेव या टोल फ्री नंबर होने के मामले में गूगल ने अपनी जिम्मेदारी ले ली है गूगल ने यह कबूल कर लिया है कि लोगों के मुबाइल फोन में दिखने वाले नंबर में उसकी गलती है उनहीं की गलती की वज़ा से लोगों के फोन में यह नंबर दिखा इससे पहले यू आई डी आई के उपर सवाल उठ रहे थे, मगर बाद में UIDAI ने कहा कि उसने किसी फोन निर्माता या दूरसंचार सेवा परदाता को मोबाइल फोन में अपना टोल फ्री हेल्पलाइन नमबर पहले से डालने के लिए नहीं कहा है, UIDAI ने यह भी कहा कि Android फोन में पाया जा रहा हेल्पलाइन पुराना और अमाइन्य है लेकिन बाद में आज Google ने अपनी गलती कबूली है और कहा है कि इस विवाद में UIDAI की कोई भूमी का नहीं है, Google ने अपने पूरे बयान में कहा कि यह एक सोफ्टवेर इसू है और हमने इंटरनल रिव्यू में पाया है कि साल 2014 में भारतिये स्मा पारा कोड कर दिया था या तभी से उसी में है, क्योंकि यह नंबर किसी यूजर की कंटेक्ट लिस्ट में सेव होते हैं, इसलिए वे उनके नए डिवाइसे के कंटेक्ट में भी ट्रांसफर हो जाते हैं, आगे Google ने कहा कि इस कारण वस अगर किसी तरह की दिक्कत हुई तो हम खेद प्रकट करते हैं, हम भरोसा दिलाते हैं कि या ऐसी स्थिती नहीं है जिसमें आपके Android डिवाइसेज को अनएथोराइजट तरीके से एकसेस किया गया है, यूजर अपनी डिवाइस से इस नंबर को डिलीट कर सकते हैं, हम आने वाले सेट अप विजाड में नए संस इसकरन में इसे ठीक करने की कोशिस करेंगे, जिसे आने वाले कुछ अप्तों में स्मार्टफोन बनाने वाली कमपनियों को उपलब्द करवा दिया जाएगा, अनततह हम आपको बता दें कि गूगल के बयान के अनुसार अगर देखें तो, अगर किसी के Android डिवाइस के कंट इस तेलीकॉम नूज, सब्सक्राइब तो इस चानल अव